Welcome to my kitchen. आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ Tawa Sabzi. उसके लिए मैंने दस पंद्रह भिंडी ली हैं, दो प्याज ली हैं, चार BAINGAN लिए हैं, दो करेले लिए हैं, थोड़ी सी ARBI ली है और चार आलू लिए हैं। आलू और ARBI को बॉइल्ड कर लिया है और इनको इस तरह लंबाई में कट कर लिया है। BAINGAN को भी धोकर अच्छी तरह इस तरह से काट लिया है। करेलों को भी छील कर अच्छी तरह से धोकर काट लिया है। BHINDI को भी लंबाई में कट कर लिया है। PYAAZ में भी चार कट लगा लिए हैं। सबसे पहले हम इन सब्जियों को डीप फ्राई करेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें सबसे पहले BAINGAN, हमारे BAINGAN फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको निकालते हैं। अब BHINDI फ्राई करते हैं। BHINDI और करेले साथ में फ्राई करेंगे। BHINDI और करेले भी हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको भी बाहर निकालेंगे। अब हम आलू फ्राई करेंगे। आलू और PYAAZ. PYAAZ हमारी फ्राई हो चुकी है, हम इसको निकालते हैं। आलू भी फ्राई हो चुके हैं। अब आलू को भी निकालेंगे। अब हम ARBI फ्राई करेंगे। ARBI भी हमारी फ्राई हो चुकी है। अब हम इनको भी निकालेंगे। हमारी सारी सब्जियां फ्राई हो चुकी हैं। चाट मसाला और लाल मिर्च पाउडर पाउडर छिड़केंगे सब सब्जियों पर। चाट मसाला अच्छे से लगाएंगे। अब हमने एक पैन ले लिया है, उसमें से उसमें हम थोड़ा सा देसी घी ऐड करेंगे।
अब हम अपने घी में एक छोटी इलायची, एक चम्मच जीरा और एक बारीक कटा PYAAZ और अच्छे से फ्राई करेंगे। अब कटा अदरक थोड़ा सा, चार कटी हरी मिर्च, एक बाउल टमाटर प्यूरी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी अजवाइन, एक पिंच हल्दी। अच्छे से भूनेंगे। अब हमारा मसाला भुन चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला, दो चम्मच मलाई ली है, आप चाहें तो क्रीम भी ले सकते हैं इसकी जगह, एक चम्मच शहद। अब हमारी ग्रेवी तैयार हो चुकी है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। हमने एक आयरन तवा ले लिया है और हमने सब्जियों को इस तरह से अरेंज कर लिया है। अब हम अपनी सब्जियों को तैयार करेंगे। अब हमने गैस को ऑन कर लिया है। अब हम थोड़ा सा बटर इसके बीचों बीच में डालेंगे। इसकी जगह आप प्योर घी भी यूज कर सकते हैं। अब जैसे मैंने दो BHINDI, एक ALOO, थोड़ा सा PYAAZ BAINGAN, KEELA, ARBI. अब हम इसके ऊपर जो हमने ग्रेवी बनाई थी वो ऐड करेंगे, एक चम्मच भरकर। जितनी हमने सब्जी ली है उसके हिसाब से ग्रेवी ऐड करें और अच्छे से मिक्स करें। अब इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर दें, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा कटा अदरक और अच्छे से मिक्स करें। थोड़ी सी धनिया पत्ती। ये बहुत ही शानदार लग रही है। अब सर्व करने के लिए यह रेडी है।
हमने सब्जी को प्लेट में निकाल लिया है। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching. अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को।